तो hey guys, welcome to VloggerX YouTube channel और एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक और न्यू व्लॉग में। तो गाइस आज की इसी व्लॉग में हम लोग जाने वाले हैं हमारे इसी new classic three fifty bike की सर्विसिंग करवाने के लिए। ये हमारा सेकंड सर्विसिंग होने वाला है। लगभग मुझे इस बाइक को लिए हुए सिक्स मंथ का टाइम हो चुका है, थोड़ा बहुत सिक्स मंथ से ज्यादा ही हो गया है। आज की इसी व्लॉग में हम लोग बात करेंगे royal Enfield classic three fifty इसी बाइक की जो सेकंड सर्विसिंग है उसमें क्या क्या चीजें चेंज होती है और ओवरऑल जो service cost है वो हमें कितना देखने को मिल जाता है। चलिए गाइस, ज्यादा टाइम ना बर्बाद करते हुए जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग फाइनली आ चुके हैं royal Enfield service सेंटर। यहाँ पर पहले से ही मैंने एक स्लॉट बुक करके रखा था सर्विसिंग करवाने के लिए। यहाँ पर मेरी बाइक जो है वो सबसे पहले सर्विसिंग होने वाली थी, लेकिन उनके जो सर्विस टेक्नीशियन है वो अभी तक नहीं आए थे, इसीलिए मुझे थोड़ा सा वेट करना पड़ गया और मैं यहाँ पर अंदर भी बैठा हूँ। तो खैर यार फाइनली टेक्नीशियन आ चुके हैं, हमारे बाइक के जो सर्विसिंग नंबर है वो भी आ चुका है। तो चलिए यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ सर्विसिंग में क्या क्या चीजें चेंज होती है। एट फर्स्ट हम लोगों की बाइक जो है वो वॉशिंग के लिए गई हुई थी। यहाँ पर भैया जो है बाइक अच्छी तरीके से वॉश कर दिए थे और वॉश करने के बाद हमारी जो बाइक है उसको स्टैंड पे चढ़ा दिया गया। मैं आप लोगों को शॉर्टली बता देता हूँ सर्विसिंग में क्या क्या चीजें चेंज हुई है। यहाँ पर हमारी बाइक की जो दोनों व्हील है, फ्रंट एंड बैक, इन दोनों व्हील्स को खोला गया था और दोनों व्हील की जो ब्रेक पैड्स है उन ब्रेक पैड्स को अच्छी तरीके से घिस कर क्लीन कर दिया गया है ताकि ब्रेकिंग और भी अच्छी तरीके से हो पाए। यहाँ पर यार बाकी और कुछ भी चेंज नहीं किया गया है। तो यार हम लोगों को सेकंड सर्विसिंग की जो कॉस्ट है वो पड़ी है वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज, लेकिन मुझे साढ़े तीन सौ रुपया देना पड़ गया royal enfield वालों को, क्योंकि यार मेरा जो सर्विसिंग का टाइम पीरियड था वो सिक्स मंथ से ओवर हो गया था, इसलिए मुझे royal enfield की तरफ से बोला गया कि आपको लेट फाइन देना पड़ेगा। मुझे यार उतना कुछ पता नहीं था इस लेट फाइन के बारे में। अगर आप लोगों को कुछ भी पता है इस लेट फाइन के बारे में तो जरूर से कमेंट करके मुझे बताइएगा। I hope आप सभी को ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर ये व्लॉग आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कीजिए, चैनल को भी लगे हाथ सब्सक्राइब कर ही दीजिए, क्योंकि यार मैं आप लोगों के लिए रेगुलरली ऐसी इंटरेस्टिंग व्लॉग्स वगैरह लेकर आता रहूंगा। तो बस यार आज की व्लॉग में इतना ही था। मैं मिलूंगा आप लोगों के साथ फिर से एक न्यू व्लॉग लेगा। तब तक के लिए गुड बाय।